हमारे मेन केरेक्टर को गए लड़की से लवई फर्स ताइट हो जाता है। बाद में उसे पता चला कि लड़की एक सेक्स वख रहे है। पर लड़की अपने पास से इस तरही से भाग नहीं सकती थी जा उपनी पुरानी लाइफ छोड़कर फिर से खुशी पाप आएगी जम आज के मारी मुवी रिडीमिंग लव एट वेंडी डॉन्टी टू की एक रोमैंस वेस्टरन होलोर मुवे में देखने वाले अगर आपको वीडियो चलगता है तो लिए से लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा बिना किसी देरी एक एक स्टार करते हैं मुवी स्टार होती है और हम हमारी में गैरेक्टर एंजल को देखते है जो एक सेक्स वर करती उसके साथ रात बिताने के लिए लोग लोटरी लगा दे थे उसे जिन्दगी बिताने के लिए एक पार्टनर दे तो वो अपना सामा सेल करने के लिए टाउन में आता है एंजल वाक करने के लिए बाहर निगली थी और फर्स टाइम उसने उसे देखा और देखती उसे प्कार हो जाता है उसके फ्रेंड ने उसे समझाने की कुशिश की क्यों एक सेक्सवर करे और माइकल को इस बात से फरक नहीं पड़ता वो उसे मिलने के लिए माइकल आया एंजल ने उसे पूछा कि तुम्हें क्या अच्छा लगता है एंजल पुछते कि क्या तुम्हारी शादी और चुकी है माइकल कहता है कि अब तक तो नहीं हुई एंजल कहती कि तो फिर अपने टाइम को तुम वेस्ट मत करो माइकल ने कहा कि मैं तुम्हारे साथ शादी करना चाहता हूँ पर एंजल उसे वहाँ से बाहर निकाल देती है माइकल कहता है कि मुझे सिर्फ हाफ अवर दो मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ पर एंजल इस बात के लिए नहीं मान दी अगली रात माइकल फिर से डेवल पे करकर एंजल के पास आ गया पर एंजल उसकी कोई बात नहीं मान दी अगली सुपा एंजल की फिरेंड्स माइकल के बारे में बात कर रही थी एक लड़की को माइकल बहुत अच्छा लगा था एंजल कहती कि मैं उसमें इंटरसेड नहीं हूँ अगर तुम उसे डिस्टैक कर देती हो तो मेरे लिए अच्छा ही हो जाएगा रात में उस लड़की ने माइकल को रोकने की कुशिश की लड़की उसे कहती कि एंजल इचा दी थी कि मैं तुम्हारे पास आ जाओ इस बाद से माइकल कुश सा जाता है और एंजल के पास आ गया एंजल कहती कि अब भी तूँ अपना टाइम में वेस्ट कर रहे हो माइकल कहती कि अब मैं यहां से जाने वाला हूँ और फिर से वापस नहीं आउंगा मुझे समझ में नहीं आता कि तुम यहाँ पर रहना क्यों चाती हो क्या तुमें मेरे लिए कुछ भी फेलने हो रहा या फिर तुमें कोई फेलिंग सी नहीं है उसे समझाने के लिए उसके पास आया और उसे किस कर लेता है एंजल कहती कि फाइनली तुम मेरे करीब आही गए माइकल है सुनकर उससे दूर चला जाता है कहता कि पहले मैं तुमसे शादी करूँगा और इसी के बाद हमारे बीच कुछ हो सकता है एंजल कहती कि मैं तुमसे प्यार नहीं करती इस बाद से माइकल को बुरा लगा और वो वहाँ से चला जाता है बच्पन में जब एंजल की मदर की टेथ हो गई थी तो एगार ने उसे सीटी में प्रॉथल में लेकर आया वहाँ पर काम करने वाली एक लड़की उसे समझाने की कुशिश करती है कि प्लीज वो इस लड़की को कही और लेकर जाए वो आदमी मानता ने और बॉस के आफिस में चला गया वो बेना पर्मिशन की दारू पीने लग जाता है थोड़ी दिन में वहाँ का बॉस ड्यूक वहाँ पर पोच जाता है उसे गुशा आगया और एंजल के सामने उस आदमी को उसने मार डाला वो गयता कि आज से तुम मेरे लिए काम करोगी उसे जो भी काम करने के लिए कहता है कुश सालों में वो बड़ी होके और उसे बिजनेस पर वो लगा रहता है एक दिन वहाँ वर एंजल के फादर आ गया उन्हें जब रेलाइज हुआ कि उन्होंने क्या किया इसके बाद वो खुद को गोली मार लेता है इस सिचुशन हाथ से निकल रही थी तो वहाँ वर काम करने वाली लेडी एंजल को वहाँ से भगा रही थी है गुसे में ट्यूक ने उस लेडी को मार डाला था एक शीप में गई दूर एंजल वहाँ से निकल पड़ी इस शीप में भी हर एक आदमी उसी को देख रहा था कुछ लड़कया उसे कहते है कि दुमारा साथ टाइम स्प्रेंट करने के लिए लाद में बहुत सारे पैसे पेए करेंगे इंजल इस बात के लिए मान जाती है जब वह फाइनली सीटी में पहुचे तो एंजल ने जो भी पैसे कमाये थे इस सब कुछ उससे चीन लेती है और फिर से हम प्रिजेंट देखते हैं एंजल की तबीर ज़रा बहुत देखते हैं लिए उसे बात करने के लिए कि डैचेजस से खहती कि आजद होने के बाद तुम करो की क्या क्या किसी के साथ घर वसाओगी उसके लिए तूम काम करो की उस लाइफ से तो अब तुमारे पास जो फीडम है यह बहुत अच्छा है एंजल ने अपना मन बन करती है डेज़ेश गुस्ता होकर अपने आत्मी को एंजल को मारने के लिए भीज़ देती है इंजल को मार मार कर उसकी बहुत ही बुरी हालत उन्होंने कर दी थी रात में माइकल को सबना है कि एंजल के साथ कुछ बुरा हो रहा है वह अगली सुवा फर्स इंग वहाँ पहु कि तुमने डचेस को जितने भी पैसे दिये वो बहुत ही जादा दे दिये माइकल कहता है कि उस सिचुईशन के वज़े से मुझे पैसे देने पड़े है वो इस तरीके से उसे खरीद कर नहीं लाना चाता था एंजल कहती कि तुम्हारे सारे पैसे में तुम्हें वापस कर दूंगे और इसके बाद में यहां से चली जाओंगे माइकल इस बाद पर सिर्फ देता है उसने कुछ कपड़े उसे दे दिये एंजल ने पुझा कि क्या यह तुम्हारे वाइफ क्या है माइकल के दाए कि मेरे सिस्टर के थैं पर एक भीमारी के वज़े से लास्ट यह उस एंजल वहाँ से बागने की कुछिश करती है माइकल उसे ढूंड लेता है एंजल ने कहा कि तुम मुझे ओन नहीं करते है माइकल उसे एक जैकेट और कुछ पानी दे देता है वह रता है कि रस्ता बहुत ही दूर है और तुम्हें इसकी जरूरत पड़ेगी तुम्हारे प पटी करने लग गया एंजल उसे बुछ दे कि तुम मेरे इतना ख्याल क्यों रख रहे हो माइकल कहता है कि वहाँ से वापस आने का डिसीजन बहुत ही हाड था पर फिर भी तुमने करकर दिखाया है उससे हल मांगती है और फिर उसके साथ इंटीमेट होना चाहती थी माइक इस फार में तुम्हारे साथ में काम कर सकते हूं वो फिर उसे फार्मिंग की अलग अलग चीज़ें सीखाता है जिसे एक्ज लाना फिशिंग करना यह सब करते करते एंजल पी जड़ा एंज्ट्राइब करने लग गयी थी रात में उससे उसके पास आकर सोने के लिए कहती ह मैंकर इसके लिए मना करता है एंजल ने कहा कि मैं तुम्हें समझ नहीं पाती शायद वो कुद को कंट्रोल नहीं कर पाता है इस वज़े से घर के बाहर जाकर स्विमिंग करने लग जाता है रात में जब एंजल सोई हुई थी तो टूक वहाँ पर पहुच आता है तो उसे क बीच रात में तुम मुझे कहा पर लेकर जा रहे हो माइकल उसे मौंटन पर लेकर आया एंजल कहती कि मैंने मेरी लाइफ में जो शीज देखिए उसकी हाफ भी तुम कभी भी मुझे एक्सेप नहीं करोगे माइकल कहता कि अब तुम अपनी लाइफ को सही करने का डिसीजन कि सिस्टर का हस्बंट जिसका नाम है पॉल वो आ जाता है वो अपने काम कि लिए जड़ा दूर गया था पर अब वह वापस आ चुका है उसका काम बहुत हार था माइकल से बुचता है कि तुम क्यासे हो माइकल करता है कि मैंने शादी कर ली घर में आ कर एंजल से पॉल को देखा हुआ था उसे उसके बारे में पता है एंस वजे सुससे शौक लगता है वो इसके बारे में कुछ भी नहीं बोलता जब माइकर घर से बाहर चला गया इसके बाद वह बात करता है वो पूशता है क्या उसने कहा कि अगर तुम मुझे भाई जैसा प्यार करता तो तुम एंजल को भी एक्सेप्ट करोगे। इंसिरन्ट की वज़े से एंजल को बुरा लग रहा था। माइकल कहता है कि तुम्हारी पास लाइफ को तुमें छोड़ देना पड़ेगा। एंजल का में फिर से पास देखता है जिसमें वो प्रिगनट हुई थी। ये फिर से नाओ इसी वज़े से ड्यूप ने डॉक्टर को बुलाया था। उस पर ऑपरेशन किया ताकि एंजल फिर से प्रिगनट ना हो पाए। अगले दिन जब वाल वहाँ से जा रहा था तो एंजल कहरती कि मुझे भी सीटी में लेकर जाओ। वो माइकल को फैमिली नहीं दे सकती वो इसी वज़े से उसे छोड़ कर जाना चाती थी। वाल अब भी बिल्यों नहीं कर रहा था कि माइकल खोद एंजल के पास गया था। पॉच्ता है कि अपने घर लोट जा वरना विद्म हमार डालूंगा। वो जल्दी से एंजल के पास बोच गया। उसे बुच्ता है कि लिखर यहार पहर आगा साथा। यहां करती है तो नहीं जाने नहीं दे रहे थे। तो माइकल को सबको मारना पड़ा। एंजल कहती कि क्या तुम्हें पता है कि पॉल ने मेरे साथ क्या किया माइकल कहता है कि उसकी आखों में मैंने गिल्ड पहचान ली थी एंजल ने कहा कि तुमने मुझे वही पर क्यों नहीं छोड़ दिया माइकल कहता है कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ और इस तरीके से छोड़ नहीं सकता इंजल ने जो भी किया इस के लिए उसे बहुत गिल्टी लग रहा था और वो खुद को सजा दे रही थी माइकल उसे साहर देता है और कहता है कि मैं तुम्हें माफ करता हूँ माИकल कहता है कि मेरे फादर के पास बहुत पेसे थे वो सारे स्लेवस को ट्रेन करते थे मेरे फाधर ने फिर एक राद एक लड़की मेरे पास बेजी वो एक स्लेव थी पर मैंने उसे भी फ्री कर दिया और इसके बाद अपने फादर को छोड़ कर हमेशा की लोग कही दूर चला गया माइकल करता है कि हमें यहाँ पर कुछ प्लांस लगाने चाहिए इस बार एंजल यहाँ के सारे कामों में बहुत ही इंटेस ले रही थी सोली सोली और सब को सीख रही थी एक दिन रस्ते से गुजरते वोग तो कुछ लोगों को देखते है वो एक फैमिली थी और उनकी मदर प्रेइनन थी माइकल उनका खयाल रखने के लिए उनने घर पर ले कर गया वो लोग माइगरेट कर रहे थे और किसी और जगा पर जाकर रहना चाते थे उनकी मदद के लिए बहुत ही थैंकफुल थे उनकी एक बड़ी बेटी थी जिसका नाम था मरियम मरियम एंजल से पुछती है तुम और माइकल मिले कैसे थे एंजल ने उसे सब कुछ सच बता दिया वो दोनों अची फ्रेंड्स बन गे माइकल ने बाद में पॉल को भी माफ कर दिया था फैमिले में डिलोरी होती है और एक नया बेबी आता है माइकल और मरियम दोनों मिलकर उस बच्चे का खयाल रख रहे थे यह देखकर एंजल को लगता है यह मरियम और माइकल की जोड़ी बहुत ही अच्छी रहेगी उससे इसके बारे में पूछ भी लेती है माइकल करता है कि मैं तुमसे पैर करता हूँ उसे कोई भी अच्छा नहीं लगता एंजल ने उसे कहा कि मैं प्रिगनेट नहीं हो सकती है ड्यूप ने एक बार डॉक्टर को बलाया था और उन्होंने कुछ किया था पॉल करता है कि हमें कभी भी गिव अप नहीं करना चाहिए कभी भी कोई भी मेरा कल हो सकता है वो दोनों डिनर करते हैं और एंजल ने कहा कि संट्राइज हमने जब देखा था उस लोकेशन पर मुझे लेकर चला वो दोने एक बहुती ब्यूटिफुल जा संसेट देखते हैं वही बर इंटिमेट हो गए अगली सुबा एंजल ने मरियम को एक लेटर लिखा उसके साथ माइकल की रिंग भी थी यसे उसे देखकर वो चली जाती है इसमें लिखा था कि तुम और मरियम एक अच्छी से फ्रैमिल स्टार्ट कर सकता हो मरियम माइकल के पास है और कहती कि तुम्हें उसे रोकना पड़ेगा माइकल करता है कि इस बार वापस आने की चॉइस उसकी होनी चाहिए एंजल सीटी के एक होटेल में पहुँच दिया उसने ओनर से गा कि आपकी आवर अच्छा खाना नहीं मिलता ओफर करती है कि यहां की कुप बन सकती है उनारे वाद सुनकर खुश था उसे रहने की भी जगा दे रहता है एक दिन डूक कार्द में उसे वापर काम करता नोटिस करता है रात में उसने इस होटेल को आग लगा दी माइकल एंजल की आद में घर पर दड़ब रहा था एक दिन डूक एंजल के पास आजाता है और फिर से अपने साथ उसे लेकर जाना चाता था एंजल कहती है कि तुम मुझे जबर्दस्ति नहीं कर सकता है यहां लोग मुझे हेल्प करने के लिए पहुच आएंगे डूक कहता है कि कल आग हमने लगाए थी अगर तुम नहीं मान थी तो उन्हों को मार डालेंगे एंजल के पास फिर कोई आप्शन नहीं था उसके पास आके काम करने की जगा पर देखती है कि डूक के बास अब और दो छोटी लड़किया थी इंजल कहती कि तुम एक्च्वल लड़की को कभी हैंडल नहीं कर पाते है इस वज़े से छोटी बच्चियों को तंग करते हो माइकल कहता है कि फिर से अगर तुम मेरी अगेंस्ट के तुम्हें तुम्हें माड डालूंगा इसके बाद अपने सब लोगों को एंजल को दिखाना चाता था वो लोगों के सामने आने वाली थी पर वो फर्स टाइम गॉड को प्रे करती है कहती कि मुझे शक्ति देना वो सब लोगों को बता देती है कि किस तरीके से डूक छोटी लड़कियों को हरास करता है ये सुनने के बाद लोगों का गुस्सा बहुत बढ़ गया वो जाकर चेक करते हैं और जब उन्हें लड़कियां मिलके तो डूक को मार डालते हैं डूक के लिए काम करने वाले आदमी भी उसे तंगा गये थे और वो एंजल को लड़कियों को बचाने के लिए हेल्प करते हैं और इसके बाद डारेक्ली तीन साल गुजर के अपने काम से पॉल जारा सीटी में आता है उसने वहाँ पर एंजल को देखा पॉल को यह सुनकर बहुत अच्छा लगा वो माइकल के बारे में बूचते हैं पर पॉल ने कहा कि मरियम मेरी वाइफ है एंजल ने कहा कि तुम इसा कर गैसे सकते हो पॉल कहता है कि मरियम माइकल को ब्रदर की तरह समझती थी माइकल अब भी तुम्हारे लिए वेट कर रहा है तुमसे बहुत प्यार करता है तुम्हें उसके पास वापर जाना चाहिए पॉल कहता है कि चार बज़े में यहां से जाने वाला तुम मेरे सार चल सर्कती हो फाइनली एंजल माइकल के पास आके वोसे इस बार अपना रियल नेम बता दिया उसका नाम सारा था उसने कहा कि मैं तुम्हें यहां पर I love you कहने के लिए मैंने जो भी कहा इस किल में sorry हूँ मेरी वज़े से तुम्हें बहुत तकलिफ हुए माइकल कहता है कि हमें जो भी प्रॉलम्स थे इनी सब प्रॉलम्स की वज़े से अब इस मूवेंट में हम एक साथ है वो फिर से अपनी मदर की रिंग सारा को देता है मूवी के लास्ट मूवेंट में इनके साथ हमें एक बेबी देखते है शायद इनका बेबी था या फिर है मरियम का बेबी है पर फिर से फैमिली बन चुके थे इसी के साथ इस मूवी का इंड हो जाता है